जब तक मार्केट इन दोनों लाइनों के बीच में है तब तक आपको साइडवेज खेलना है। जब मार्केट फ्लैट खुल के ऊपर को क्रॉस करे तो बुलिश, नीचे को क्रॉस करे तो बेरिश। और उस रेजिस्टेंस से धीरे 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 ड्रॉप करना स्टार्ट किया और फिर उसके बाद पूरी तख्ता पलट हो गई। मैंने एक बहुत ही अच्छा वॉल्यूम प्रोफाइल पे वीडियो बनाया है और वो वीडियो आपको मतलब फ्राइडे को मिलने वाला है। Hello everyone, so welcome back to Gainers again. और आज मतलब बहुत ही कैसे बताऊँ मैं, मॉर्निंग बहुत अच्छा जा रहा था, बहुत ही बढ़िया प्रॉफिट आ रहा था और एक टाइम था जहाँ पे लगभग एक बजे तक अच्छा प्रॉफिट बना। एंड देन क्या हुआ, वापस से जहाँ पे मैंने पुट्स वगैरह काट दिए थे, सॉरी कॉल वगैरह काट दिए थे, वहाँ पे क्या हुआ, एल्गो के थ्रू भी मार्केट में वापस से कॉल सेलिंग एंटर होने लगी, एंटर होने लगी। और जब कॉल सेलिंग एंटर हुई तो पुट की साइड से बहुत सारा प्रॉफिट खाने लगी और जिसके चक्कर में मुझे एल्गो में भी ऑलमोस्ट ऐसा नहीं हुआ कि लॉस हुआ, but it was just like very much you can say point point two percent का प्रॉफिट था, पॉइंट टू, ठीक है। तो वो प्रॉफिट को मैं एज सच इतना जज नहीं कर रहा क्योंकि ग्रीन में क्लोज हुआ, that is far more enough for me. और लगभग हमने लगभग सोलह हज़ार रुपये के आसपास ही कमाए, बट इट वॉज लाइक कि उससे ज़्यादा बन सकता था अगर हम सेकंड हाफ में थोड़ा डायरेक्शनल नहीं जाते, थोड़ा बायस अपना ज़्यादा वो नहीं रखते, तो जो 135, 140 के बाद जो मूव आया उसमें प्रॉफिट कम जाता और उसमें हम अच्छा प्रॉफिट बना सकते थे। बट मार्केट ने क्या किया, पहले ऐसा दिखाया कि वहाँ पे पैनिक क्रिएट हुआ है। By the data you can see, आप अगर ओआई चेक करते हो और प्राइस सेक्शन देखते हो, दोनों को अगर मैच करते हो तो मॉर्निंग का टाइम जो था 10-11 बजे तक मार्केट ने बहुत ऐसा दिखाया है कि जैसे जो कॉल सेलर्स थे वो लोग भागे हैं मॉर्निंग के टाइम पे और एक सर्टेन लेवल तक यू कैन से चवालीस आठ सौ के आसपास तक। लेकिन मार्केट में ऐसा क्या हुआ कि 12 बजे के बाद एक्चुअली कंसोलिडेशन के बाद मार्केट ने एक टॉप क्रिएट कर दिया और उस रेजिस्टेंस से धीरे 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 ड्रॉप करना स्टार्ट किया और फिर उसके बाद पूरी तख्ता पलट हो गई, ठीक है। तो अभी हम चार्ट में ये सारी चीज़ें देखेंगे और चलो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पहले हम देख लेते हैं, ये रहा अपना टेलीग्राम। अगर अभी तक आपने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। लगभग 1.27 लाख मेंबर्स हैं यहाँ पे। यहाँ पे आप देखोगे मैंने लास्ट में अपडेट किया है कि ऑलमोस्ट 16.5 के प्रॉफिट था, बिल्कुल लास्ट लास्ट में प्रॉफिट हुआ है क्योंकि पूरा दिन भर जो प्रॉफिट था पहले वो साइडवेज पे था, फिर ऊपर की तरफ जब मार्केट गई तब था, एंड देन मार्केट जब नीचे वो गिरी तो फिर कॉल का जो प्रॉफिट था, कॉल का प्रीमियम बहुत कम बचा था। वो बिल्कुल एट द मनी से एल्गो नहीं बेचती, वो थोड़ा सा आउटर से बेचती, जिससे क्या हुआ प्रीमियम कम मिला। लास्ट लास्ट में दो बज रहे थे तो वो जितना भी मिला उसको गैदर करने का ट्राई किया और उससे सिर्फ सोलह हज़ार के आसपास ही बने। चार्ट में देखते हैं, चार्ट में मार्केट ना बहुत ही सिमिलर पैटर्न्स बना रहा है तीन चार दिन से, बहुत सिमिलर। मतलब अगर हम कल का पैटर्न देखें, मैं आपको यहाँ पे बताऊँ, इस जगह पे आप देखोगे तो कल भी ऐसे ही कुछ हुआ था कि मार्केट जहाँ पे क्लोज हुई थी उसके ऊपर ओपन हुई, ऊपर ओपन होने के बाद नीचे की तरफ आई और लो पे क्लोज हो गई। आज फिर मार्केट ऊपर ओपन हुई, ऊपर की तरफ गई, सेम जगह से पलट आई जहाँ से कल पलटी थी या परसों पलटी थी, वापस से गई और नीचे की तरफ जाकर नीचे क्लोज कर दिया। पर यहाँ पे भी कल लो के बहुत पास में क्लोजिंग थी, आज भी लो के बिल्कुल बहुत पास में क्लोजिंग है। मार्केट ट्राई कर रही है बार बार नीचे जाने का, लेकिन वो जो फॉलोअप नहीं होता, एक एक good follow up, you you think like ऐसे जो एक बड़ा फॉलोअप होता है ना, वो आ ही नहीं रहा। मार्केट फॉलोअप देने के लिए रेडी नहीं है। और यहाँ पे क्या हो रहा है कि जब तक मार्केट में देखो जैसे breakout आया या कुछ भी है, ध्यान से सुनना, जैसे ये रेजिस्टेंस है, मार्केट यहाँ है, बार बार ये ऐसे आए, देन मार्केट में ऐसा मूव आता है। मार्केट यहाँ पे क्या कर रही है ना, इस जगह पे मार्केट क्या कर रही है, बार बार यहाँ पे ट्राई करती है, नीचे आई, ऊपर गई, नीचे आई, फिर ऊपर गई, फिर नी-, नीचे आई। यहाँ पे ना ये नहीं हो रहा। ये जब भी होगा ना, जिस दिन भी ये हो गया आपका ग्यारह बारह बजे के आसपास, जैसे मान लो कल हो जाए या परसों हो जाए, जब भी जब भी ये मॉर्निंग के टाइम पे ये मूव दे देगा ना, तो फिर फॉलोअप में मूव हमें देखने को मिल जाएगा। अदरवाइज अगर ये मूव तीन बजे होता रहा जैसे अभी हो रहा है ना, तो फिर हम ऐसे ही लटके रह जाएंगे, क्योंकि तीन बजे के बाद उसके पास टाइम ही नहीं है। अगर टाइम ही नहीं बचा तो फिर हम उस ट्रेड को लेंगे कब? हमें मान लो ट्रेड दिख भी रही है तीन पंद्रह पे, तो हम उसका क्या कर लेंगे यार, हमारे लिए किसी मतलब की नहीं। मुझे ये चाहिए कि मैं इंट्राडे में एंटर कर पाऊँ तब तो मैं उसको होल्ड करूंगा। अगर मुझे इंट्राडे में प्रॉफिट ही नहीं है तो मैं होल्ड कैसे करूँगा, करेक्ट है। तो यहाँ पे हम चलो अभी देखते हैं कि मार्केट कैसे क्या कर रहा है। तो हम एक बार ना पहले डेली व्यू देख लेते हैं कि डेली कैंडल बन कैसी रही है। ओके, यहाँ पे आप देखोगे डेली कैंडल्स में अगर हम देखें तो लगातार ये पांचवी रेड है, ठीक है, लगातार पांचवी रेड है। बट प्रॉब्लम इज दिस कि सबका लो ना बिल्कुल धीरे धीरे शिफ्ट हो रहा है। अभी पहली बार मार्केट ने कल का लो ब्रेक नहीं किया, मतलब हमेशा भी चार दिन से क्या हो रहा था, मार्केट पिछला लो ब्रेक कर दे रहा था, पिछला लो ब्रेक कर दे रहा था। आज मार्केट ने फर्स्ट टाइम पिछला लो ब्रेक नहीं किया है, बट कैंडल रेड की रेड ही है, जैसे पहले थी वैसे अभी है, यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं आए। तो अगर हम यहाँ पे देखें डेली बेसिस पे, डेली बेसिस पे market is something kind of bullish, ठीक है, डेली बेसिस पे, क्योंकि मार्केट का अभी भी ट्रेंड इंटैक्ट है, ट्रेंड कोई चेंज नहीं हुआ है यहाँ पे। अब हम थोड़ा सा इंटरनली जाते हैं, पंद्रह मिनट में देखते हैं। पंद्रह मिनट में आप bank nifty को देखोगे, ये रही bank nifty. पंद्रह मिनट में मोस्टली ना ये एक एरिया है, मैंने तीन दिन का चार्ट ले लिया है, तीन दिन बोले तो आज का, उसके पहले का और उसके पहले का, ये तीन दिन मैंने पकड़े। इन तीनों दिन का अगर आप देखोगे तो मार्केट ना एक रेंज बना रहा है, ये वाली, इस रेंज के बीच में बहुत trading करने का ट्राई कर रहा है और यहाँ पे बार बार लास्ट में नीचे ब्रेक करता है, लास्ट में नीचे ब्रेक करता है, लास्ट में नीचे ब्रेक करता है और एक ग्रीन कैंडल के साथ क्लोजिंग कर देता है, ग्रीन कैंडल के साथ क्लोजिंग कर देता है। मोस्टली हर दिन यही हुआ है। तो यहाँ पे रेजिस्टेंस तो वही का वही है, आज भी फोर्टी फाइव थाउजेंड, मतलब forty five thousand hundred rupees के आसपास वही रेजिस्टेंस है जो कल भी था आज भी है, चल वही चल ही रहा है, ठीक है। मॉर्निंग में मार्केट ने थोड़ा सा व्यू अपसाइड का दिखाया और डेटा की वजह से मैं कंफ्यूज हो गया, मैंने थोड़ा सा पुट साइड में सेलिंग बढ़ा दी और कॉल ऑलमोस्ट कट कर दी। बट क्या हुआ कि मार्केट ने लास्ट लास्ट में बिल्कुल चेंज दिखाया और लास्ट में थर्सडे के दिन प्रीमियम नहीं बचे, उसके चक्कर में क्या हुआ, प्रॉफिट कम। अगर यही चीज़ अगर ये ट्यूसडे या मंडे होता तो हो सकता है प्रॉफिट बहुत अच्छा होता, क्योंकि मार्केट ने बिहेवियर बराबर था, कोई खास बहुत बड़ा बिहेवियर नहीं था। बट ये जो मूव आया ये ना एक बजे के बाद आया जब प्रीमियम्स थोड़ी लो हो गई। मेन प्रीमियम सिर्फ स्ट्रेडल के पास थी, स्ट्रैंगल के पास कोई खास प्रीमियम नहीं थी, ठीक है। तो वो प्रॉब्लम क्रिएटिव चीज़ हो गई। तो यहाँ पे आप देखोगे रेजिस्टेंस पैंतालीस हज़ार सौ पे बना हुआ है, इस रेजिस्टेंस के नीचे मार्केट कैसी है, बेरिश। तो अगर मैं इस वक्त पूछूं कि मार्केट का शॉर्ट टर्म व्यू क्या है, that is bearish, bearish view है। तो मतलब मुझे ट्रेड क्या लेनी चाहिए, किसके साथ चलना चाहिए, मुझे बियर्स के साथ चलना चाहिए। बट कैसे, जब मार्केट फ्लैट खुल के ब्रेक करे, मतलब फ्लैट खुले और नीचे को ब्रेक करे, तब मैं बियर्स के साथ हूँ और मैं वो ट्रेड लेने के लिए रेडी हूँ, ठीक है। तो हम पहले ये देखते हैं फ्लैट एरिया कहाँ से कहाँ तक है। तो ये हम आ गए वापस टर्न, हम्म, यहाँ पे आप देखोगे ये एरिया है, ये एरिया जहाँ से मार्केट डाउन साइड का मूव स्टार्ट किया एक्चुअली में, ये रहा रेजिस्टेंस, ये वही एरिया जहाँ से मार्केट बार बार पलट रही है। तो अगर मैं फ्राइडे के लिए, कल के लिए बात करूं तो ये जो पूरा एरिया है, ये this is the zigzag area या फिर फ्लैट एरिया फॉर मी, जहाँ पे मैं ये बोल सकता हूँ कि ये एरिया पूरा फ्लैट है। तो अगर मार्केट कभी भी इस ऊपर वाली ब्लैक लाइन और ये नीचे जो सपोर्ट एरिया है, मतलब चवालीस हज़ार छः सौ जो सपोर्ट एरिया है एंड अपर साइड क्या है, रुको मैं वापस से लिख देता हूँ, इसको थोड़ा नीचे ले आते हैं, ये रहा राउंड फिगर, हम्म, ये लो, सिंपल सी बात है, मैं इसको थोड़ा सा भी हटा देता हूँ बीच वाली लाइन को, जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो। ये रहा सेंटर पॉइंट, मतलब ये वो एरिया है जहाँ पे मार्केट बिल्कुल साइडवेज रहेगी, इसमें मैं डायरेक्शनल कुछ भी नहीं सोच रहा हूँ। इसके ऊपर I am bullish, ठीक है, इसके नीचे I am bearish, okay. अब दोनों का फॉर्मेट है, अगर मार्केट इसके बीच में ओपन होती है, मतलब इस लो के ऊपर और इस हाई के नीचे, तो this will be a flat market. और अगर मार्केट फ्लैट ओपन होती है और फ्लैट ओपन होकर मार्केट नीचे को ब्रेक करती है तो वो एक अच्छा बेरिश ट्रेड होगा, क्योंकि ट्रेंड के साथ हम फॉलोअप दिखा रहे हैं काफ़ी दिनों के बाद, ठीक है। अगर मार्केट फ्लैट खुलती है और यहाँ से ऊपर की तरफ जाती है तो सिंपल सी बात है कि मार्केट यहाँ पे अपर लेवल को रेजिस्टेंस को ब्रेक करने वाली है और उस चीज़ से हमें एक अच्छा बिगर प्रॉफिट मिलेगा, क्योंकि डेली टाइम फ्रेम कैसा है, बुलिश है, डेली टाइम फ्रेम अभी भी बुलिश है। तो अगर मार्केट ऊपर की तरफ कंटिन्यू करती है तो हमें उसका भी सहारा मिलेगा और हमें अच्छी ट्रेड मिल सकती है। डाउन साइड में हमें एक करेक्शन देखने को मिल सकता है अगर हमें फॉलो थ्रू मिले। फॉलो थ्रू कब मिलेगा, जब फ्लैट, फ्लैट खुल के मार्केट नीचे की तरफ जाएगी। अगर मार्केट डायरेक्ट नीचे की तरफ जाएगी तो आपको फॉलो थ्रू नहीं मिलेगा। क्या होता है कि मैं ऐसा मार्केट को एनालाइज करता हूँ डेली बेसिस पे कि मैं एक रेंज रखूँ जहाँ पे मुझे साइडवेज खेलना है, ठीक है। तो इस चीज़ के ऊपर भी मैं डेल्टा न्यूट्रल इंट्राडे वीडियो बनाऊंगा जिससे आपको कुछ थोड़ा सा सीखने को मिले। मैंने एक बहुत ही अच्छा, अ, वॉल्यूम प्रोफाइल पे वीडियो बनाया है और वो वीडियो आपको मतलब फ्राइडे को मिलने वाला है, मीन्स आज शाम को मिल जाएगा, या फिर सॉरी जैसे ये वीडियो आज डाल रहा हूँ मैं तो आपको कल फ्राइडे को आ, शाम के टाइम पे वॉल्यूम प्रोफाइल का वीडियो मिल जाएगा। और वो वीडियो मैंने बहुत ही दिल से बनाया, ठीक है, ध्यान से देखना उसको, थोड़ा लंबा है, मे बी बीस मिनट का है, बट मैंने बहुत उसको ट्राई किया है कि सब कुछ एक्सप्लेन कर दूँ। ध्यान से एक दो बार में देखना और वीडियो अच्छा लगे तो उसको शेयर करना, ठीक है। यहाँ पे सिंपली आप समझ लो, फ्लैट एरिया ओपन, ऊपर गई तो बुलिश, नीचे गई तो बेरिश। प्राइस एक्शन का वेट कर सकते हो। प्राइस एक्शन से मेरा मतलब है इसका और इसका, low break high break, this is called a price action. ये होता है एसएल, ये होता है एसएल, और आप ट्रेड ले सकते हो आराम से, ठीक है। यहाँ पे बस बाकी फिर से सब वही है कि अगर मार्केट यहाँ पे गैप अप खुली तो पैनिक क्रिएट होना चाहिए। यहाँ पे आज मार्केट ने बिल्कुल गैप अप खोला, ठीक है, गैप अप खोला, मार्केट ऊपर की तरफ फटाक से दो सौ ढाई सौ पॉइंट ले गई, पर इस चीज़ को सस्टेन होना चाहिए था। मतलब एज पर माई एक्सपीरियंस अभी तक हमेशा मोस्टली ऐसा होता आया है कि जब भी पैनिक लंबा क्रिएट होता है तो मोस्टली मार्केट क्या करती है, उसको सस्टेन कर जाती है और मार्केट में पैनिक में बाइंग होने लगती है। बट यहाँ पे इस बार पैनिक में मॉर्निंग में बाइंग हुई, बट वो बाइंग ना लेट तक सस्टेन नहीं कर पाई, तो वो चीज़ का हमें यहाँ पे घाटा हुआ। सेम यहाँ पे मार्केट फिर से वैसे ही क्लोज हो गई है। तो मैं फिर से वही बोलूँगा कि इस रेजिस्टेंस को ध्यान में रखते हुए अगर मार्केट गैप अप खुलती है थोड़ा बड़ा और इसको क्रॉस करती है इस रेजिस्टेंस को, तो we will play bullish again. कोई दिक्कत नहीं मुझे again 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 same trade डालने में, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस मेरा एसएल इंटैक्ट होना चाहिए, मेरे कम से कम पैसे जाने चाहिए और दैट्स इट, ओके. तो अगर ये गैप अप खुलता है इस जगह से डायरेक्ट थोड़ा ऊपर की तरफ, तो मैं यहाँ पे बुलिश प्ले करने का ट्राई करूंगा। अगर ये इस जगह से गैप डाउन क्रिएट करता है तो मुझे वेट करना पड़ेगा, हो सकता है मार्केट ऊपर आए, साइडवेज जाए और बारह बजे के बाद गैप डाउन हो। तो गैप डाउन में बारह बजे के बाद ट्रेड लेनी है। गैप अप में आप प्राइस एक्शन के बाद बुलिश ट्रेड ले सकते हो। फ्लैट में जब तक मार्केट इन दोनों लाइनों के बीच में है तब तक आपको साइडवेज खेलना है। जब मार्केट फ्लैट खुल के ऊपर को क्रॉस करे तो बुलिश, नीचे को क्रॉस करे तो बेरिश, सिंपल एज दैट, ठीक है। ये रहा bank nifty का चार्ट। अब देखो थोड़ा सा हम निफ्टी का चार्ट देखते हैं। निफ्टी के चार्ट में ना मॉर्निंग में तो मतलब तबाही थी। आप ये देखोगे, मैं आपको डेली चार्ट दिखाता हूँ। डेली चार्ट में आपको समझ आएगा कि मार्केट में मॉर्निंग में क्या हुआ। देखो ये आपको डेली चार्ट में समझ आ रहा होगा कि मार्केट में निफ्टी कितने दिनों से यहाँ पे साइडवेज मार्केट क्रिएट कर रही है, करेक्ट है। देखो gap up gap up gap up gap up, उसके बाद यहाँ पे फुल साइडवेज मार्केट, ठीक है, कईयों दिनों से। मार्केट ने मॉर्निंग में क्या किया, पूरा का पूरा जितने दिनों का हाई था उन सबको ब्रेक कर दिया। आप यहाँ टॉप पे देख सकते हो, अगर हाई ब्रेक हुआ इतने दिनों का तो ऑब्वियसली लोग क्या करते हैं, यहाँ पे breakout की ट्रेड लेते हैं। अब यहाँ पे breakout की ट्रेड लेना, वो जितनी क्वांटिटी में ट्रेड लेते हैं उनके फेल होने के चांसेस भी बढ़ते चले जाते हैं, और वही हुआ है यहाँ पे एक्चुअली में। मार्केट ने जैसे इसको ब्रेक किया है, जो ये ब्रेक करने वाला इलाका था, मतलब ये अपर साइड, यहाँ पे लोगों ने काफ़ी एंट्री ली और काफ़ी एंट्री ली और मार्केट जैसे ही यहाँ पे क्रॉस हुआ, यहाँ पे उनके एसएल कटने लगे और जैसे ही एसएल कटे मार्केट में पैनिक सेलिंग आ गई। अगेन मार्केट वहीं पे आके क्लोज हो गई जिस जगह पे कल क्लोज हुई थी, और हम सेम वहीं पे आके अटक गए। तो मतलब एनालिसिस भी ऑलमोस्ट सिमिलर टू दैट है क्योंकि हम सेम जगह पे बैठे हुए हैं। तो निफ्टी में भी वही चीज़ होगी जैसे मैंने कल बताया था, अगर यहाँ पे पैनिक बाइंग चाहिए तो आपको गैप अप खुलना होगा, ठीक है।
ये फ्लैट कहलाएगा, जैसे कल कल कहला रहा था निफ्टी में, कल जैसा ही एनालिसिस है, कल भी ऐसा ही था, यहाँ से यहाँ तक फ्लैट था मार्केट। इसके बीच में आप स्ट्रैडल स्ट्रैंगल प्ले कर सकते हो, जो मर्जी आपको करना है। अगर मार्केट उन्नीस पाँच सौ तीस के ऊपर जाता है तो बुलिश, अगर मार्केट उन्नीस तीन सौ पचास के नीचे जाता है तो bearish. In between this everything is sideways, nothing, आपको इसमें कुछ नहीं सोचना। अगर गैप अप हो तो प्राइस एक्शन देख के आप बाइंग की ट्रेड ले सकते हो। अगर यहाँ से गैप डाउन होता है और ये लो ब्रेक करता है तो निफ्टी में यहाँ पे सेलिंग की ट्रेड भी आपको देखने को मिल सकती है, बिल्कुल आराम से, कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी, ठीक है। हम एनालिसिस डेली बेसिस पे करते हैं। डेली बेसिस करने का मतलब क्या होता है कि हम लगातार प्राइस को जानते रहें, प्राइस हमारे दिमाग के अंदर बस जाए, प्राइस हमें ना सिर्फ नाम से पता हो कि bank nifty कहाँ पे है, bank nifty में क्या पैटर्न बन रहा है, bank nifty में क्या चार्ट बन रहा है। ये तभी हो सकता है जब आप डेली सेम चीज़ देखते हो, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं लास्ट में वॉल्यूम प्रोफाइल वाइज भी आपको समझा दूँ तो मैंने पिछले तीन दिन का डेटा लिया। तीन दिन का डेटा ये कहता है कि मार्केट में ये रेजिस्टेंस है और ये एरिया एक सपोर्ट था जो कि ब्रेक हो चुका है मार्केट का, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं ओवरऑल में देखूँ, जब मार्केट ट्रेंडी था तो ये पूरा जो सेंटर ये वाला एरिया है चवालीस दो सौ, ये पूरा सपोर्ट है। तो समझ लो एक शॉर्ट टर्म सपोर्ट जो है वो चवालीस दो सौ पे है, जो कि बहुत अच्छा सपोर्ट है। यहाँ से मार्केट के पलटने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। और यहाँ पे मार्केट ने आज लो भी ब्रेक नहीं किया है, तो आप समझ लो चवालीस छः सौ से लेके चवालीस दो सौ ये कोई एरिया नहीं बनता जहाँ पे आप कोई भी डायरेक्शनल ट्रेड लो, बिल्कुल मत फंसना। नॉन डायरेक्शनल आप बिंदास खेल सकते हो, बिंदास प्ले कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, पर डायरेक्शनल इन एरियाज में मत खेलना। मुझे ऐसा लगता है कि डायरेक्शनल प्ले इस वक्त इज़ वेरी डेंजरस आपके लिए, मेरे लिए, सबके लिए, ठीक है। नॉन डायरेक्शनली आप कैसे भी प्ले कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कल तैयार रहना, हम मिलते हैं टेलीग्राम पे, ठीक है। और क्या होगा, और मोस्टली हम ये ट्राई करने वाले हैं कि कल हो सकता है कि मैं लाइव आऊँ, लाइव मार्केट में हम trading करें, तो कल मॉर्निंग में रेडी रहना। अगर मेरा प्लान बना तो मैं आपको रात में इन्फॉर्म कर दूंगा, तो आप रेडी रह सकते हो और हम लाइव मार्केट में ट्रेड करेंगे। मैं उसमें एल्गो भी पूरी दिखाऊंगा कैसे क्या रन कर रही है, और मैनुअल भी trading वहाँ पे हम करेंगे, बट मैनुअल को कॉपी मत करना, ठीक है, नॉट अलाउड। चलो टाटा बाय बाय। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को फटाफट से लाइक कर दो। Theta Gainers के टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करना, आपको अगर इंट्राडे में कुछ भी सीखना है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैं इंट्राडे में सारी चीज़ें लगातार डिप्लॉय करता हूँ, जब प्रॉफिट कम है, ज़्यादा है, लॉस हो रहा है, जैसा भी है यहाँ पे आपको मिल जाता है। और अगर फर्स्ट टाइम यूट्यूब पे theta gainers का वीडियो देख रहे हो तो फटाफट से जाके theta gainers को सब्सक्राइब कर दो और अपने दोस्तों में शेयर कर दो अगर चीज़ अच्छी लगती है, ठीक है। Tata bye bye, thank you.